Aaj ka Shirdi Sai Sandesh. मेरे बच्चे, क्यों घबराते हो? लोगों की चिंता क्यों करते हो? सोच सोच में तुम्हारी सेहत खराब होती चली जा रही है। कुछ लोग सोचते हैं, जो उन्हें सीधे नजर आते हैं, इन लोगों को लगता है कि उन्हें वो किसी तरह से भी बेवकूफ़ बना सकते हैं, क्योंकि उन्हें चालाकियां तो आती नहीं है। लेकिन एक बात बताइए, जो चालाकियां करते नहीं, आपको क्या लगता है कि क्या उन्हें समझ में भी नहीं आती है? गलत को कभी भी सही नहीं कहा जा सकता है, उसी तरह से सही को भी गलत नहीं कहा जा सकता है। देखो, गलत तो गलत ही होता है, भले ही उसे पूरा जहां कर रहा हो, उसी तरह से सही सही ही रहता है, चाहे उसे कोई भी ना कर रहा हो।
जहाँ।
इसलिए अगर तुम सच के रास्ते पर चल रहे हो, अगर तुम सही हो और अकेले हो, तो घबराना मत, क्योंकि सही का साथ कोई कोई ही देता है और गलत लोगों का साथ पूरी दुनिया देती है। इसलिए घबराना मत। अगर तुम सही हो, अपना रास्ता तुम्हें अलग ही तय करना होगा, अकेले ही तय करना पड़ेगा। कैसा वक्त आ गया है ना, जब हम दूसरों को तकलीफ में देखते हैं तो तुरंत हम बोल देते हैं, ये तो इसके कर्मों का फल है। और जब खुद के ऊपर वही तकलीफें आती हैं और कहते हैं कि भगवान हमारी परीक्षाएं ले रहा है, दुनिया दोगली होती जा रही है। इसलिए दुनिया के ऊपर तो कभी भी भरोसा करना नहीं। जो करना है, भरोसा करना है तो अपने खुद के ऊपर करो, दूसरों के ऊपर बिल्कुल भी निर्भर मत रहिए। ज़्यादा लोगों की सोचोगे, रिश्तेदारों की सोचोगे तो अपना स्वास्थ्य ही खराब करते चले जाओगे। ये शरीर बहुत ही कीमती है तुम्हारा। हम सभी को मालूम है कि हमारा शरीर है तो सब कुछ है, शरीर स्वस्थ नहीं तो कुछ भी नहीं, यहाँ तक कि अपने रिश्तेदार भी नहीं, अपने ही नहीं। अगर शरीर सही है तो आपके आसपास के लोग भी खुश रहते हैं। इसलिए सबसे पहले अपने आप को स्वस्थ रखो, अपने शरीर को ठीक रखो। तो जो ये हमारा शरीर है ना, इसको आप जितना इस्तेमाल करोगे, जितना दौड़ाओगे, जितना अपने हाथ पांव चलाते रहोगे ना, उतना ही आप खुद को स्वस्थ भी पाओगे। क्या आपको मालूम है, सभी चीज़ों में आपका स्वास्थ्य, आपका शरीर सबसे आगे आता है, सबसे महत्वपूर्ण है। जिस प्रकार घड़ी की सबसे पतली सुई सबसे तेज़ भागती है, इसीलिए उसे सबसे पतला भी रखा गया है, क्योंकि उसमें भागने की ताकत सबसे ज़्यादा होती है। तो अपने शरीर को भी इस्तेमाल में लाते रहिए ताकि उसको जंग ना लगे। शरीर भी एक मशीन है, उसको चलाए रखने के लिए अपने हाथ पैर चलाते रहिए, ये बहुत ज़रूरी है।
किसी ने पूछा कि उम्र और ज़िंदगी में क्या अंतर होता है तो अगर आप काट रहे हैं तो वो उम्र है और जी रहे हैं तो वो ज़िंदगी है। अपनी ज़िंदगी को खुशहाली से जिए, ज़िंदा दिली से जिए तो हँसी खुशी से बीत जाए वो पल, वो आपकी ज़िंदगी है, वरना तो ये उम्र ही है, जो लगे कि बस कट जाए। और सबसे बड़ी बात, अपना सुकून अपने खुद के अंदर ही ढूंढ लो। इसे किसी जगह या इंसान में मत ढूंढिए, क्योंकि जगह कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, दिल भर ही जाता है, और इंसान कितना भी अच्छा क्यों ना हो, एक दिन बदल ही जाता है या उसे बदलना ही पड़ता है। याद रखना, जब तक व्यक्ति मजबूर नहीं होता है ना, तब तक मज़बूत भी नहीं होता है। दिल के सच्चे और सीधे लोग जो होते हैं, उनका लोग फ़ायदा बहुत उठाते हैं और उनको सबसे ज़्यादा परेशान भी करते हैं और तब तक परेशान करते रहते हैं, करते रहते हैं, जब तक वो अपना सीधापन छोड़कर टेढ़े ना बन जाए, उनकी तरह, बिल्कुल उनकी तरह ना बन जाए, तब तक वो उनके पीछे पड़े ही रहते हैं। और जब फिर वो टेढ़ा बन जाते हैं तो वो सबकी अकल ठिकाने भी ला देते हैं। इसलिए अगर कोई तुम्हें परेशान कर रहा है तो अपना रास्ता अलग बना लो, उनकी तरह बनने की कोशिश मत करना, क्योंकि वो उनके कर्म है। तुम किसी के वजह से अपने कर्म क्यों खराब करते हो? क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूँ, मैं तुम्हारा साथ दूँगा। अच्छाई के रास्ते पर कोई साथ तुम्हारा ना भी दे, मैं तुम्हारा साथ अंत तक दूँगा। क्या तुम्हें अपने बाबा पर या अपने खुद पर भरोसा नहीं है? अपने ऊपर भी भरोसा रखो और अपने बाबा पर भी। मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूँगा। जहाँ लोगों ने तुम्हें अकेला कर दिया था, तुम्हारा साथ छोड़कर चले गए थे, वहाँ भी मैं खड़ा था, आज भी मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँ। और याद रखो, एक बात ध्यान से सुनना, आजकल लोग रिश्ते खुद ख़त्म नहीं करते, वो ऐसे हालात पैदा कर देते हैं कि आप खुद ही उनकी ज़िंदगी से चले जाओ, ताकि सिर्फ वो आपको ही दोष ठहरा सके। हमेशा तैयारी के साथ रहना, मौसम और इंसान कब बदल जाए इसका कोई भरोसा नहीं। हमेशा अपना ध्यान रखो और खुश रहा करो, किसी के कारण अपने दिल को मत दुखाया करो। होशियार होना अच्छी बात होती है, लेकिन दूसरों को बेवकूफ़ समझना ही सबसे बड़ी मूर्खता होती है। और जो आज तुम्हें बेवकूफ़ समझ रहे हैं ना, उन्हें लगता है कि तुम्हें सच्चाई नहीं मालूम और तुम चुप हो, तुम्हारी चुप्पी का जो फ़ायदा उठा रहे हैं वो लोग तुम्हें बेवकूफ़ बना रहे हैं। उन्हें लगता है कि वो बहुत होशियार हैं, तुम्हें आसानी से उन्होंने बेवकूफ़ समझ लिया या बेवकूफ़ बना दिया।
उनकी ये सबसे बड़ी मूर्खता है। तुम सच जानते हो, लेकिन तुम चुप हो, क्योंकि कुछ रिश्तों को जोड़े रखने के लिए कभी अंधा बनना पड़ता है, कभी बहरा तो कभी गूँगा होना पड़ता है। तुम इस कारण से चुप हो, लेकिन उन्हें लग रहा है कि तुम बहुत बड़े बेवकूफ़ हो। जिसको जैसा सोचना है उन्हें वैसा सोचने दो मेरे बच्चे। तुम बस परमात्मा पर, अपने ईश्वर पर विश्वास रखो। वो देखता सब कुछ है, बस फैसला देर से करता है। उसके घर देर है, पर अंधेर कभी नहीं है। अपने ईश्वर पर, अपने भगवान के ऊपर पूरा भरोसा रखो। एक न एक दिन तुम्हारी सच्चाई की जीत ज़रूर होगी। मेरा आशीर्वाद सदा तुम्हारे साथ है। हमेशा खुश रहो, खिलखिलाते रहो। मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि, राम कृष्ण हरि।